नमस्कार, सादर प्रणाम, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो आप सभी को इस नए वर्ष की खूब खूब हार्दिक शुभकामनाएं। ईश्वर आप सभी की मनोकामना पूर्ण करे। आज हम आपके समक्ष उपस्थित है नवंबर 2022 माह का राशिफल लेकर। यह जो राशिफल रहेगा वो आप लग्न राशि के आधार पर रहेगा, तो कृपा करके यह जो राशिफल हो आप लग्न राशि के आधार पर ही देखा कीजिए, तो ही आपके ऊपर राशिफल सटीक बैठता नजर आएगा। अगर आप नाम राशि एवं चंद्र राशि के आधार पर देखते हैं तो उतना प्रभावी नहीं रहता है जितना लग्न राशि के आधार पर रहता है। कृपा करके यह जो राशिफल हो आप लग्न राशि के आधार पर ही देखिए। आइए बात करते हैं मेष लग्न वालों का नवंबर 2022 का जो महीना है वो कैसा रहने वाला है। आइए बात करते हैं मेष लग्न वालों की। तो मेष लग्न वालों का जो ऑपरेटिंग प्लैनेट्स बनता है वो मंगल बनता है और मंगल का जो गोचर है वो अभी थर्ड हाउस में चल रहा है और 13 नवंबर के बाद वक्री हो जाएगा, रेट्रो हो जाएगा और वृषभ में आ जाएगा। यह गोचर वश मेष लग्न वालों को कौन सी बातों का विशेष ख्याल रखना है यह हम आपको सभी बारी बारी करके एक एक करके सब बताएंगे। आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। मेष लग्न वालों का जो ऑपरेटिंग प्लैनेट्स बनता है वो मंगल बनता है। मंगल का गोचर अभी थर्ड हाउस में चल रहा है, सेकंड में 13 नवंबर के बाद आ जाएगा। यह गोचर वर्ष आप जो कहीं ना कहीं पूरी पुरानी योजनाएं बनाए रखी थी तो उनके ऊपर आप काम कर सकते हैं। आप बिजनेस में या आप जॉब से जुड़े हैं, वहाँ पे कोई आपने जॉब के रिगार्डिंग या बिजनेस के रिगार्डिंग कोई नया प्लान बना के रखा है काम को लेकर, तो उसके ऊपर आप काम कर सकते हैं। उग्रता, साहस एवं कटुवाणी में आपको वृद्धि यह महीने देखने को मिल सकती है और यह महीने आपको तीखा तामसीर भोजन खाना ज़्यादा रह सकता है, तो उनसे आपको बच के चलना है। शुद्ध सात्विक भोजन लेना है। और 16 नवंबर के बाद जो है वो कहीं ना कहीं अपने संतान के भी स्वास्थ्य में स्थिति आपको गड़बड़ देखने को मिल सकती है। संतान का स्वास्थ्य गड़बड़ रह सकता है, आपकी स्लो डाइजेस्टिव सिस्टम रहेगी और आपके पिता के भी स्वास्थ्य में कहीं ना कहीं गिरावट आपको 16 नवंबर के बाद देखने को मिल सकती है। लव लाइफ आपकी यह महीने गड़बड़ रह सकती है और लाइफ पार्टनर के भी स्वास्थ्य में कहीं ना कहीं थोड़ी स्थिति गड़बड़ रह सकती है और आपको जो है वो सिर दर्द और आंखों में जलन की शिकायत रह सकती है। अपने पिता के स्वास्थ्य का यह महीना आप विशेष ख्याल रख के चलते हैं तो बढ़िया रहेगा। और 11 नवंबर के बाद आपको स्वादिष्ट भोजन का आमंत्रण ज़्यादा मिलता हुआ नजर आ सकता है यह महीने। और यह महीने आपके जो धन का खर्च है वो धर्म कर्म के प्रति धन का खर्च ज़्यादा देखने को मिल रहा है यह महीने। और चारित्रिक रूप से आपको यह महीने मजबूत रखना है अपना चारित्रिक, क्योंकि आपको स्त्री के षड्यंत्र का शिकार आप ना बन जाए उसका आपको विशेष ख्याल रख के चलना है। अगर आप कार वाहन आदि इत्यादि अगर आप चलाते हैं तो सावधानी पूर्वक चलाए तो बढ़िया रहेगा। आपको जो है वो गर्म पदार्थ, अग्नि एवं धारदार चीज़ें, इलेक्ट्रिक उपकरण से यह महीने पूर्णतः दूरी बनाकर रखनी है, तो कहीं ना कहीं स्थिति आपके अनुकूल रह सकती है। यह महीने यात्रा के योग बन रहे हैं, तो हम आपको यात्रा की भी तारीख बता देते हैं। 1 तारीख, 4 तारीख से लेके 8 तारीख तक, 12 तारीख से लेके 16 तारीख तक, 19 तारीख, 20 तारीख, 23 तारीख से लेके 29 तारीख तक कोई न कोई यात्रा के योग बन रहे हैं।
बात कर लेते हैं एजुकेशन की, तो एजुकेशन को लेकर प्रारंभिक शिक्षा से जुड़े विद्यार्थी उनके लिए स्थिति गड़बड़ रहेगी और जो उच्च शिक्षा की पढ़ाई कर रहे हैं, जो मास्टर पीएचडी की पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए यह गोचर बहुत बढ़िया साबित होगा। बात कर लेते हैं कैरियर की, तो कैरियर को लेकर जो पिछले छः आठ महीने, पिछले चार पाँच महीनों से कैरियर को लेकर स्थिति गड़बड़ चल रही थी, वो स्थिति जो है वो कहीं ना कहीं यह महीने आपके कैरियर को लेकर सुधार संभव है और अपने से बड़े कर्मचारी लोगों का आपको सपोर्ट मिलता नजर आ सकता है और बॉस के प्रति आपको जो है वो उग्रता वाला व्यवहार करने से आपको बचना है, सामंजस्य बना के चलना है तो बढ़िया रहेगा। बात कर लेते हैं फाइनेंस की, तो फाइनेंस को लेकर स्थिति मध्यम रहेगी। आपका बैंक बैलेंस का अधिपति सप्तम में गोचर कर रहा है, नवंबर के 11 नवंबर के बाद अष्टम में गोचर करेगा। कोई बड़े इन्वेस्टमेंट करने से यह महीना आपको बचना है। फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलते हैं तो ये गोचर आपके लिए कहीं ना कहीं बढ़िया साबित होगा। यह महीने जो है वो धन लाभ की योग बन रहे हैं। यह जो धन लाभ रहेगा वो ऐसा नहीं है कि शेयर सट्टे एवं लॉटरी के माध्यम से ही आपको धन लाभ होगा। आपके रुके हुए फंसे हुए पैसे आ सकते हैं। आपने कहीं पे माल सामान अपना भिजवाया है तो उसके भी पैसे आपको वापस मिल सकते हैं। आपने कहीं पे उधार दे रखा है पैसे तो भी आपको रिवर्ट्स मिल सकते हैं, या आपको कहीं ना कहीं धन लाभ के योग बन रहे हैं तो आपको धन लाभ की तारीख बता देते हैं। एक तारीख से लेकर चार तारीख तक, सात तारीख से लेकर ग्यारह तारीख तक, चौदह तारीख से लेके बीस तारीख तक, तेईस तारीख से लेके पच्चीस तारीख और अट्ठाईस तारीख से लेके तीस तारीख तक कोई न कोई माध्यम से आपको धन लाभ होता रहेगा। बात कर लेते हैं वैवाहिक जीवन की, तो वैवाहिक जीवन को लेकर स्थिति मध्यम रहेगी। बशर्ते नवंबर ग्यारह नवंबर के बाद सामंजस्य बना के चलते हैं तो बढ़िया रहेगा। सप्तम में केतु चल रहा है, सप्तमे सप्तम भाव में गोचर कर रहा है और अष्टम में ग्यारह नवंबर के बाद आ जाएगा। वैवाहिक जीवन में सामंजस्य बना के चलते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य को लेकर आंखों में दर्द एवं जलन की शिकायत रहेगी, सिर दर्द की शिकायत रहेगी। जिनको पहले से हड्डी हृदय संबंधित दिक्कत है उनको अपने स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रख के चलना है और अपने पिता के भी स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है और अपने लाइफ पार्टनर के भी स्वास्थ्य का यह महीने आपको ख्याल रख के चलना है। बात करें तो संतान की, तो संतान को लेकर स्थिति ठीक नहीं है, संतान की स्थिति थोड़ी गड़बड़ रह सकती है। सोलह नवंबर के बाद उनका स्वास्थ्य गड़बड़ रह सकता है और जो लेडी ने संतान कंसीव करा रखी है उनको अपने स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रख के चलना है। और नवंबर 2022 का जो महीना है वो मेष लग्न वालों के लिए बढ़िया साबित हो, उसके लिए हम आपको उपाय बता देते हैं। कृपा करके आप उपाय जरूर कर लीजिएगा। आपको जो है वो हर मंगलवार और हर शनिवार शाम को संकल्प के साथ सात बार हनुमान चालीसा के पाठ करने हैं। भगवान सूर्य को अर्घ्य एवं गायत्री मंत्र का आपको यथासंभव जप करना है। अपने माता पिता के आशीर्वाद लेकर ही आप घर से निकलिए और हर रोज जो है वो आप केसर अथवा चंदन का आप तिलक लगा लेते हैं तो यह गोचर आपके लिए कहीं ना कहीं बढ़िया साबित होगा। नमस्कार।
ये बात करते हैं वृषभ लग्न वालों की। तो वृषभ लग्न वालों का नवंबर 2022 का जो महीना है वो कैसा रहने वाला है यह हम आपको बताएं। उससे पूर्व हम आपको बता देते हैं कि यह जो राशिफल वो आप लग्न राशि के आधार पर फॉलो करते हैं तो यह राशिफल आपके ऊपर सटीक बैठता नजर आएगा। अगर आप नाम राशि एवं चंद्र राशि के आधार पर यह राशिफल देखते हैं तो उतना प्रभावी नहीं रहता है जितना लग्न राशि के आधार आधार पर रहता है। तो कृपा करके यह जो राशिफल हो आप लग्न राशि के आधार पर ही फॉलो कीजिए। आइए बात करते हैं वृषभ लग्न वालों की। तो वृषभ लग्न वालों का जो ऑपरेटिंग प्लैनेट्स बनता है वो शुक्र बनता है और शुक्र का गोचर अभी सिक्स्थ हाउस में चल रहा है और सिक्स्थ हाउस में चल रहा है। नवंबर ग्यारह नवंबर के बाद सेवन्थ हाउस में यानी कि वृश्चिक राशि में आ जाएगा। यह गोचर वर्ष आपको जो है वृषभ लग्न वालों को कहीं ना कहीं पिछले पंद्रह बीस दिनों से आपको जो है वो स्वास्थ्य रिगार्डिंग इश्यू कहीं ना कहीं चल रहा था, मन व्यथित रहना, मन कंफ्यूज रहना और कहीं ना कहीं बॉडी में स्वास्थ्य को लेकर आप चिंतित थे। तो यह सभी दिक्कतें जो है वो 11 नवंबर के बाद स्थिति में सुधार आपको देखने को मिल सकता है। यह महीने आपको कहीं ना कहीं थोड़ी उग्रता आपके अंदर थोड़ी देखने को मिल सकती है और लव लाइफ यह महीने गड़बड़ रहेगी। वैवाहिक जीवन को लेकर स्थिति ठीक रहेगी, बशर्ते आपको अपनी उग्रता पर कंट्रोल करके चलना है, क्योंकि 13 नवंबर के बाद आपके असेंडेंट यानी कि प्रथम भाव में, फर्स्ट हाउस में, लग्न में मंगल का गोचर आ जाएगा। मंगल रेट्रो वक्री रहेगा तो आपके अंदर उग्रता बढ़ाएगा, चिड़चिड़ापन बढ़ाएगा, तो आप स्थिति को कंट्रोल करके चलते हैं तो कहीं ना कहीं यह महीना आपके लिए बढ़िया साबित होगा। कार वाहन आदि इत्यादि अगर आप चलाते हैं तो सावधानी पूर्वक चलाए तो बढ़िया रहेगा। आपको गर्म पदार्थ, इलेक्ट्रिक उपकरण एवं आपको धारदार चीजों से आपको पूर्णतः दूरी बनाकर रखनी है और आपको जो है वो कर्ज लेने व कर्ज देने से आपको बचना है। बैंक बैलेंस का अधिपति का गोचर अभी सिक्स्थ हाउस में चल रहा है और पूरे महीने यहाँ पे ही रहेगा, तो कर्ज लेने व कर्ज देने से बचना है। फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलना है। 11 नवंबर तक शुक्र का गोचर सिक्स्थ हाउस में रहेगा, उसके बाद सप्तम में आ जाएगा। तब तक 11 नवंबर तक प्रचुर मात्रा में धन का व्यय संभव है, कोई न कोई माध्यम से धन का खर्च होता रहेगा और आप फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलते हैं तो यह महीना आपके लिए ठीक रहेगा। राइट साइड के बॉडी के राइट साइड के पार्ट का भी आपको ख्याल रख के चलना है, राइट साइड की आंखों का ख्याल रख के चलना है। 16 नवंबर के बाद आपके अंदर आदेशात्मक वाणी बोलने की स्थिति आपको देखने को मिल सकती है, ऑर्डर देने वाली स्थिति आपको देखने को मिल सकती है। सोशल स्टेटस 16 नवंबर के बाद बढ़िया रहेगा। अपना खान पान पर आपको पूर्णतः कंट्रोल करके चलना है, शुद्ध सात्विक भोजन लेना है। अगर आप नॉनवेज ड्रिंक्स का सेवन करते हैं तो उनसे पूर्णतः आपको दूरी बनाकर रखनी है। यह महीने यात्रा की योग बन रहे हैं तो आपको यात्रा की तारीख बता देते हैं। एक तारीख से लेकर चार तारीख तक, सात तारीख से लेकर नौ तारीख तक, चौदह तारीख से लेकर अठारह तारीख तक, तेईस तारीख से लेके पच्चीस तारीख तक और सत्ताईस तारीख से लेके तीस तारीख तक कोई न कोई यात्रा के योग बन रहे हैं। बात कर लेते हैं एजुकेशन की, तो एजुकेशन को लेकर प्रारंभिक शिक्षा से जुड़े विद्यार्थी है उनके लिए स्थिति गड़बड़ रहेगी। जो उच्च शिक्षा की पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए गोचर बढ़िया रहेगा। जो टीचिंग फील्ड से जुड़े विद्यार्थी है, जो डॉक्टर की पढ़ाई कर रहे हैं, जो इंजीनियरिंग फील्ड की में जुड़े हैं, जो उनकी पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए यह गोचर बढ़िया साबित होगा। बात कर लेते हैं कैरियर की, तो कैरियर को लेकर स्थिति ठीक रहेगी यह महीने। और जो लोग बिजनेस कर रहे हैं उनके लिए इनकम, सोर्स ऑफ इनकम में वृद्धि देखने को मिल सकती है। जो जॉब के साथ साथ भी साइड में बिजनेस कर रहे हैं उनके लिए भी यह गोचर कैरियर को लेकर अच्छा रहेगा। इनकम में वृद्धि यह महीने आपको देखने को मिल सकती है। बात कर लेते हैं फाइनेंस की, तो फाइनेंशियल स्थिति यह महीने गड़बड़ रह सकती है, क्योंकि आपको जो है वो बैंक बैलेंस का अधिपति का संबंध आपके सिक्स्थ हाउस में, यानी कि जहां से हम कर्ज, रोग, ऋण, शत्रु देखते हैं, वहां संबंध बन रहा है। तो आपको कर्ज लेने व कर्ज देने से आपको बचना है। ग्यारह नवंबर तक जो अपना है वो खर्च पर पूर्णतः कंट्रोल करके चलना है, तो स्थिति आपके लिए अनुकूल रह सकती है। यह महीने कोई न कोई माध्यम से आपको धन लाभ हो सकता है, तो उन धन लाभ की भी हमने तारीख निकाली है। यह जो धन लाभ है वो कई न कई माध्यम से हो सकता है। आपके रुके हुए फंसे हुए हम इन तारीखों में जो बताते हैं उन तारीखों में आ सकते हैं, या कोई न कोई माध्यम से आपको कहीं से भी धन लाभ हो सकता है। हम आपको तारीख बता देते हैं। चार तारीख से लेकर छः तारीख तक, ग्यारह तारीख से लेकर तेरह तारीख तक, उन्नीस तारीख से लेकर सत्ताईस तारीख तक कोई न कोई माध्यम से आपको धन लाभ होता रहेगा। बात कर लेते हैं वैवाहिक जीवन की, तो वैवाहिक जीवन को लेकर आपको सामंजस्य बना के चलना है, उग्रता करने से बचना है और जिद करने से बचना है, तो कहीं ना कहीं यह गोचर बढ़िया रहेगा। अपने लाइफ पार्टनर के स्वास्थ्य में आपको विशेष ख्याल रख के चलना है यह महीने, तो बढ़िया रहेगा। बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य को लेकर ग्यारह नवंबर तक स्थिति थोड़ी गड़बड़ रह सकती है। ग्यारह नवंबर के बाद आपके स्वास्थ्य में कहीं ना कहीं आपको सुधार देखने को मिल सकता है। राइट साइड की आंखों का, राइट साइड के बॉडी पार्ट्स का आपको ख्याल रख के चलना है। बात कर लेते संतान की, तो संतान को लेकर स्थिति ठीक नहीं रहेगी यह महीने। संतान का स्वास्थ्य गड़बड़ रह सकता है, आपकी को पेट को लेकर दिक्कत रह सकती है, स्लो डाइजेस्टिव सिस्टम आपकी रहेगी। जो लेडी ने संतान कंसीव करा रखी है उनको अपने स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रख के चलना है, तो बढ़िया रहेगा। और नवंबर 2022 का जो महीना है वो वृषभ लग्न वालों के लिए बढ़िया साबित हो, उसके लिए हम आपको उपाय बता देते हैं, तो कृपा करके आप जो है उपाय जरूर कर लीजिएगा। ओम शुम शुक्राय नमः बीज मंत्र का यथासंभव जप कर लेते हैं। प्रतिदिन आप जो है वो भगवान सूर्य को अर्घ्यम गायत्री मंत्र का आप यथासंभव जप कर लेते हैं। भगवान शिव हनुमान जी के दर्शन कर लेते हैं। अपने जो कुल की देवी है उनके समक्ष एक आप जो है वो घी का दीप प्रज्वलित कर लेते हैं, तो यह गोचर आपके लिए कहीं ना कहीं बढ़िया साबित होगा। अगर आप अपनी व्यक्तिगत जन्म कुंडली अध्ययन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। नमस्कार।
आइए बात करते हैं मिथुन लग्न वालों की। तो मिथुन लग्न वालों का नवंबर 2022 का जो महीना वो कैसा रहने वाला है यह हम आपको बताएं। उससे पूर्व हम आपको बता देते हैं कि यह जो राशिफल हो आप लग्न राशि के आधार पर ही फॉलो कीजिए तो ही आपके ऊपर यह राशिफल सटीक बैठता नजर आएगा। अगर आप नाम राशि एवं चंद्र राशि के आधार पर देखते हैं तो उतना प्रभावी नहीं रहता है जितना लग्न राशि के आधार पर रहता है। तो कृपा करके यह जो राशिफल हो आप लग्न राशि के आधार पर ही फॉलो कीजिए तो ही आपके ऊपर यह राशिफल सटीक बैठता नजर आएगा। आइए बात करते हैं मिथुन लग्न वालों की। मिथुन लग्न वालों का ऑपरेटिंग प्लैनेट्स बनता है बुध और बुध का गोचर पंचम भाव में रहेगा। यह महीना जो है मिथुन लग्न वालों के लिए बढ़िया रहेगा। यह महीना इंटेलेक्चुअल, बुद्धिमान एवं तर्क से भरा यह महीना रह सकता है। कहीं ना कहीं आपके जो है वो आपकी बुद्धिमत्ता से कहीं ना कहीं आपके काम बनते नजर आ सकते हैं। मित्रों के सपोर्ट के कारण भी आपके काम बनते नजर आ सकते हैं। मित्रों का साथ, सहकार, सहयोग यह महीने पूरा रहेगा। यह गोचर आपके जो है वो कहीं ना कहीं तेरह नवंबर के बाद आपकी रूटीन इनकम में थोड़ी ब्रेक लग सकती है, थोड़ी कटौती आ सकती है, उनमें रुक रुक कर धन आ सकता है। विदेश से जुड़े हैं, विदेश व्यापार कर रहे हैं, उनके लिए यह गोचर बढ़िया साबित होगा। विदेशी लोगों से भी आपको लाभ संभव है। ग्यारह नवंबर के बाद आपके पेट में दर्द, जलन एवं स्लो डाइजेस्टिव सिस्टम की शिकायत रह सकती है। संतान का स्वास्थ्य गड़बड़ रहेगा। ग्यारह नवंबर के बाद आपके धन खर्च में आपको वृद्धि देखने को मिल सकती है। सुख सुविधा एवं लग्जरियस लाइफ के पीछे आपका धन खर्च होगा। ग्यारह नवंबर के बाद जमीन, मकान, प्लॉट संबंधी जो भी रुके हुए, फंसे हुए जो भी कार्य है वो यह महीने बनते नजर आ सकते हैं। और यह महीने जो है वो आपको तेरह नवंबर के बाद आपके पराक्रम, साहस एवं उग्रता में आपको वृद्धि देखने को मिल सकती है। और सोलह नवंबर के बाद आपके जो आपको जो अपॉर्चुनिटी मिल रही है, जो तक मिल रही है कोई नई नई अपॉर्चुनिटी, उनमें आपको थोड़ी रुक रुक कर मिलती नजर आ सकती है। आत्मविश्वास में कहीं ना कहीं सोलह नवंबर के बाद आपको थोड़ी कमी देखने को मिल सकती है। और कार, वाहन आदि इत्यादि अगर आप चलाते हैं तो सावधानी पूर्वक चलाए तो बढ़िया रहेगा। धारदार चीजें, गर्म पदार्थ एवं इलेक्ट्रिक उपकरण से आपको दूरी बनाकर रखनी है। और यह महीना आपके ने कोई कर्ज ले रखा है तो यह महीने चुकता कर्ज आपका हो सकता है। और पैसे जोड़ने में आपको दिक्कत रह सकती है, थोड़ा धन जोड़ने में, सेविंग्स करने में आपको दिक्कतें महसूस हो सकती है, दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। यह महीने यात्रा के योग बन रहे हैं तो आपको यात्रा की तारीख बता देते हैं। एक तारीख से लेकर आठ तारीख तक, चौदह तारीख से लेकर बीस तारीख तक, तेईस तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक, सत्ताईस तारीख से लेकर तीस तारीख तक कोई ना कोई यात्रा के योग बन रहे हैं। बात कर लेते हैं एजुकेशन की, तो एजुकेशन को लेकर जो प्रारंभिक शिक्षा से जुड़े विद्यार्थी उनके लिए मध्यम रहेगा। उच्च शिक्षा की पढ़ाई कर रहे उनके लिए यह गोचर ठीक रहेगा। जो चार्टर्ड अकाउंटेंट, टीचिंग या इंजीनियरिंग फील्ड के विद्यार्थी उनके लिए गोचर बढ़िया रहेगा। बात कर लेते कैरियर की, तो कैरियर को लेकर स्थिति ठीक रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। अपना फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलना है आपको। बात कर लेते फाइनेंस की, तो फाइनेंस को लेकर तेरह नवंबर तक तो ठीक है, उसके बाद जब शुक्र का गोचर सिक्स हाउस में आएगा तब प्रचुर मात्रा में धन का खर्च होगा। आपको फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलना है, तो यह गोचर आपके लिए बढ़िया साबित होगा। और यह महीने धन लाभ के योग बन रहे हैं। यह जो धन लाभ रहेगा वो कई न कई माध्यम से हो सकता है। आपके रुके हुए फंसे हुए पैसे भी आपको इन तारीखों में आ सकते हैं। आपने कहीं भी उधार दे रखे उन तारीखों में, यह हम तारीख बता देते हैं, उन तारीखों में आपको पैसे प्राप्त हो सकते हैं। शेयर सट्टा लॉटरी के माध्यम से भी इन तारीखों में आपको पैसे प्राप्त हो सकते हैं, तो हम आपको धन लाभ की तारीख बता देते हैं। एक तारीख, छः तारीख से लेकर आठ तारीख तक, ग्यारह तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक, इक्कीस तारीख से लेकर चौबीस तारीख तक और सत्ताईस तारीख और अट्ठाईस तारीख को कोई न कोई माध्यम से आपको धन लाभ होता रहेगा। बात कर लेते हैं वैवाहिक जीवन की। वैवाहिक जीवन को लेकर स्थिति ठीक रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। उग्रता करने से आपको बचना है, क्योंकि ट्वेल्थ ट्वेल्थ हाउस में तेरह नवंबर के बाद मंगल का गोचर रहेगा, तो आपको उग्रता करने से बचना है। बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य को लेकर पेट में दर्द एवं जलन की शिकायत आपको 11 नवंबर के बाद देखने को मिल सकती है। स्लो डाइजेस्टिव सिस्टम रहेगी। संतान का स्वास्थ्य थोड़ा गड़बड़ रह सकता है। जिन लोगों को पहले से स्टोन, किडनी स्टोन या पाइल्स या प्रोस्टेट को लेकर दिक्कत है, उनको अपने स्वास्थ्य का यह महीने ख्याल रख के चलना है। बात कर लेते हैं संतान की, तो संतान को लेकर 11 नवंबर तक ठीक है, उसके बाद संतान का स्वास्थ्य गड़बड़ रहेगा। और जो लेडी ने संतान कंसीव करा रखी है उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। और नवंबर 2022 का जो महीना है वो मिथुन लग्न वालों के लिए बढ़िया साबित हो, उसके लिए हम आपको उपाय बता देते हैं। कृपा करके आप उपाय जरूर कर लीजिएगा। आप जो है वो प्रतिदिन ओम बुम बुधाय नमः बीज मंत्र का यथासंभव जप कर लेते हैं। भगवान सूर्य को अर्घ्य एवं गायत्री मंत्र का यथासंभव जप कर लेते हैं। प्रतिदिन संकट नाशन गणेश स्तोत्र का आप यथासंभव पाठ कर लेते हैं। हनुमान चालीसा के पाठ कर लेते हैं। भगवान शिव हनुमान जी के दर्शन करते हैं। तो यह गोचर आपके लिए कहीं ना कहीं बढ़िया साबित होगा। अगर आप व्यक्तिगत अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। नमस्कार।